हलो एब्रिवान लास्ट ट्रिटोरियल में हमने क्या था इन्पुट डिवाइसीज सेम वे इसमें हम करेंगे आउटपुट डिवाइसीज वो डिवाइसीज जहां से हमें आउटपुट मिलता है लाइक आपका monitor है, printer है, यहां से हमें जो भी हमने काम करवाना है computer से, उसका result मिलता है so main function क्या है output device का, display the result or information, जो भी result है वो display करने के लिए use करते हैं examples आपके monitors, printers, speakers, plotters, one by one हम इनको detail में करेंगे इस video में now अगर हमें formally define करना है output device को, तो हम formally कैसे define करेंगे, वो देखते है a piece of equipment or hardware, output device हमारी एक hardware device होती है, जिसको हम touch कर सकते है which gives out the result of the entered input, जो भी हमने input enter किया, उसका result मिलता है once it is processed, is called an output device हमारा process ही होता है, सबसे पहले input, उसको हम process करेंगे and then हमें output मिल जाएगा so this is the formal definition of output device now सबसे पहले हम करते हैं monitor यह हमारी सबसे important और सबसे ज़्यादा use होने वाली output device है most common and very popular output device now you can see, आपको picture में दिखाई दे रहा है left side में जो monitor बना हुआ है, यह पहले के time पे आते थे जो थोड़ा सा बलकी होते थे heavy होते थे, पीछे से भी उसमें एक part बना होता था आगे पीछे दोनों side से मोटी मोटी से होते थे जैसे हमारे पहले के TV भी आते थे but आजकल monitors कैसे आने लग गये, flat screen बिल्कुल flat होते हैं, पीछे से भी कोई portion नहीं निकला हुआ है, पीछे से भी flat होते हैं आजकल हमारे TV भी ऐसे ही आने लग गये है so it looks like a TV, बिल्कुल TV जैसे दिखाई देते हैं and is also known as VDU, visual display unit now इसमें जो picture दिखाई देती है, जो हमें screen दिखाई दे रही है वो बनी होती है, छोटे छोटे dots है and उन dots को हम बोलते हैं, pixels आप अगर अपने camera भी यूज़ करते हो phone का उसमें आप resolution सेट करते हो, वो resolution भी pixel में गीवन होता है या अगर आप paint यूज़ कर रहे हो application तो उसमें भी pixels में गीवन होती हैं, चीज़ें so एक screen या एक image जो बनी होती है, हमारी वो बनी होती है, छोटे छोटे dots से उन dots को हम बोलते हैं, pixel और एक screen पर कितने dots आते हैं, उसको हम बोलते हैं, resolution okay, जितने ज्यादा pixels होंगे, उतनी ज्यादा आपकी quality अच्छी होगी camera में भी यह है, अगर आप pixels ज्यादा करते हो, resolution हाई रखते हो तो आपकी photos या videos बेटर आती है, as compared to lower pixels so this is monitor, now there are two types of monitors, generally हम उनको two categories में divide कर सकते हैं, one is cathode ray monitor, CRT monitor, जो आपको left-hand side पर दिखाई दे रहा है picture में, that is your CRT monitor, पीछे से भी थोड़ा सा बलकी है, second is liquid crystal display, LCD monitor, आपने सुना होगई नाम, LCD screen, जो आज़को टीवीज में भी आती है, so monitors की भी हम दो categories बना रहे हैं, CRT and LCD, mechanical इसमें क्या difference है, वो हम, इसमें cover नहीं करेंगे, वो आप computer graphics में पढ़ होगे, इसमें हम सिर्फ इनकी basic या character sticks है, वो देख रहे हैं, जो CRT monitor है, जो left-hand side पर आपको दिखाई दे रहे हैं, वो होते हैं large in size, देखने से पता चल रहा है, I told you, वो बलकी होते हैं, दूसरा क्या है, power consumption जादा होती है, LCD में देखते हैं, वो होते हैं, आपके light weight and flat screen monitor, picture से आप इस चीज़ को बता सकते हो, flat screen है, और इसमें जो electricity use होते हैं, वो भी small होती है as compared to CRT, CRT वाले में पहले के time पे monitors में जितनी electricity consume होती थी, उसके comparison में कम है, और picture quality भी better है, जिसे जो HD का concept है, वो अभी आया है, high definition का पहले के time में तो होता नहीं था, right, क्योंकि अब picture की quality बहुत improve हो गई है, अगर आप पहले के जमाने की movies देखोगे, उसमें भी आप देखोगे, जो quality है movie की, वो उतनी अच्छी नहीं होती है, दिवाइस है, that is printer, now printer पर exams में बहुत बार question आते हैं, कि write short note on printer, तो printer को थोड़ा ऐसा हम ज्यादा depth में cover करेंगे, उसके types को cover करेंगे, printer is an output device which is used to print information on paper, जो आपके पास information computer में store है, या आपके mobile में store है, उसको print करने के लिए, that means, soft copy से hard copy में convert करने के लिए, हम use करते है printer, आज के time में सब लोगों ने printer use किया है, तो सब को पता है, hard copy वो होते हैं, जो print होने के बाद आपको हाथ में मिली है, soft copy जो आपने store की हुई है, now types of printer यह important है, printer को हम generally दो categories में divide करते हैं, one is impact printer, and another one is non-impact printer, impact का मतलब है, एक ribbon के उपर, यह ribbon है suppose, उसके पीछे paper लगा हुए आपका, उस ribbon को आप strike कर रहे हो hammer से, और उससे आप कुछ print कर रहे हो, तो जब भी कुछ strike करके आप print कर रहे हो, that is impact, जब बिना strike की आप कुछ print कर रहे हो, that is non-impact, now इनकी further categories होती है, वो हम बाद में करेंगे, पहले दोनों में basic difference कर लेते हैं, impact and non-impact में क्या difference है, now जो आपको left hand side पर दिखाई दे रहा है, that is your impact printer, और right hand side पर है आपका non-impact printer, now impact printer में क्या है, एक ribbon लगा हुआ है, paper के ऊपर, और उस ribbon से हम strike करते हैं, using hammer or whatever equipment we use, और जहां-जहां strike करते हैं, जैसे-जैसे order में strike करते हैं, वैसे हमारी print होती है, difference देखते हैं, दोनों के बीश में, first is, impact printer operates by striking a metal or plastic head against an ink ribbon, यही हम बात कर रहे थे, हमारा ribbon है, suppose this is ink ribbon, इसके पीछे एक paper लगा हुए है, और metal या plastic का एक head है, वो इसके उपर strike करते हैं, जैसे हथोड़ा strike करते हैं, नेल के उपर, वैसे ही वो strike करता है, और उससे आपकी printing होती है, now non-impact में क्या है, कोई भी ribbon के उपर आप hit नहीं करते हो, in impact, the ink ribbon is pressed against the paper, marking the page with the appropriate character, अभी मैंने यहीं बताया, जहाँ जहाँ वो head आपको hit करेगा, वहाँ वहाँ आपकी printing होगी, but non-impact में क्या use होता है, laser, या फिर chemical, या फिर ink jet technology, ink डाल के या laser से आपकी printing होती है, जो impact printer है, क्योंकि इसमें हम hit कर रहे हैं बार-बार किसी चीज़ को, तो उसमें noise ज़्यादा होती है, वो loud होती है, but non-impact में इतनी ज़्यादा आवाज नहीं आती है printing के time, impact printer के examples हैं, आपके dot matrix printer, daisy wheel, line printers, यह भी हम करेंगे discuss, non-impact में आते हैं, आपके ink jet printer, thermal, laser printers, okay, so this is the difference between impact and non-impact printer, में हमें सिर्फ याद रखने, impact में हम strike कर रहे हैं, किसी चीज़ को, ribbon के against, तब printing होती है, non-impact में कुछ भी strike नहीं करते हैं, okay, difference clear impact and non-impact में, next हम देखते हैं, impact printer को भी हम further categorize कर सकते हैं, these are character printer and line printer, character printer, नाम से ही पता चुल रहे हैं, एक time पे आप एक character print कर रहे हो, line printer में क्या है, एक time पे आप पूरी की पूरी एक line print कर रहे हो, so again यह दो categories है, character printer के examples है, dot matrix printer and daisy wheel, line printer के आपके examples है, drum printer and chain printer, यह printers की types होती है, ठीक है, तो आप पे याद रखना, impact के हम दो categories करेंगे, character printer and line, सबसे पहले करते हैं, character printer, नाम से पता चल रहे है, print one character at a time, now character printer में सबसे पहले करते है, dot matrix printer, one of the most popular printer, बहुत पॉपुलर है यह वाले printers, each character printed is in the form of pattern of dots, now अगर देखो, जब कोई छोटा बच्चा है, जिसको लिखना नहीं आता, उसको आप कैसे सिखाते हो लिखना, dot dot बना के, अगर हमें a लिखना सिखाना है, तो हम a की शेप में dot dots बना देंगे, फिर वो उसको trace करते है, dot matrix printer भी dot के pattern में print करते है, like, here you can see, in this picture, a to z तक dot dot की form में लिखे हुए है, 0 to 9 और जितने भी आपके characters है, so dot matrix printer आपको ऐसी printing देते है, dot dot से आपके characters बने हुए होते हैं, आपने देखा भी होगा, बहुत बार अगर हम hotel में जाते हैं, उनकी जो receipt मिलती है, या malls में जो receipt मिलती है, उसमें जो characters हैं, उसको आप ठीक से पूरा पढ़ नहीं पाते हैं, क्योंकि वो dot dot करके बने हुए होते हैं, so quality इतनी अच्छी नहीं होती इसमें, advantages क्या हैं इसके, cheap है, सस्ते हैं, बहुत ज़्यादा use होते हैं, और इसमें आप किसी भी language के characters को print कर सकते हो, क्योंकि आपका कोई भी shape है character की, आप उसको dot dot करके बना सकते हो, कोई भी shape को, so किसी भी language के character के लिए, आप ये printers use कर सकते हो, now disadvantage क्या है इसमें, एक तो speed कम है moreover it has poor quality अभी मैं बात करी थी बहुत बार receipt होती है उसको पढ़ा नहीं जाता कि उसमें क्या लिखा हुआ है क्योंकि वो dot matrix printer होते हैं वो dot dot से बने होते हैं तो receipt में clearly visible नहीं होते words क्योंकि इसमें quality poor होती है बड़ सस्ते होते हैं बहुत ज़्यादा use होते हैं next character printer में दूसरा है आपका daisy wheel now daisy wheel में क्या है यह आपको wheel दिखाई दे रहा है जो first picture है हमारी इस wheel की बहुत सारी hints बनी हुई है इसको daisy wheel क्यों बोलते हैं जैसे daisy का food होता है उसकी जो petals ऐसे खुली हुई होती है इसी shape में so that is why it is known as daisy wheel एक wheel बना हुए है उसकी बहुत सारी hints है now जो यह hints बनी हुई है इनके ऊपर alphabats लिखे हुए है सारे alphabats सारे characters आपके इन pins के ऊपर लिखे होते हैं और जो head बना हुए है यह इधर यह strike करते है और printing होती है so that is why it is known as daisy wheel क्योंकि daisy के food की तरह इसमें पतियां बनी हुई होते है जो आपके pins बनी हुई है advantages क्या है इसकी quality better है as compared to dot matrix ज़्यादा reliable है और forms of characters can be easily changed disadvantage क्या है देखो dot matrix हमारा slow था यह वाला उससे भी ज़्यादा slow है moreover यह noisy है जब आप इस printer को use करते हो तो आवाज बहुत होती है okay so this was daisy wheel character printer होगे हमने दोनों कर लिये है next हम करते है line printer line printer का मतलब है एक line एक time पर print कर रहे हो character printer में print one character at a time line printer print one line at a time पुरी की पुरी line एक साथ आ जाएगी एक बार में इसमें हम दो करेंगे one is drum printer दूसरा है आपका chain printer so सबसे पहले देखते हैं drum printer नाम से पता चले है drum so इसकी जो shape है वो drum जैसी होती है left hand side पर जो picture बनी हुई है वो drum printer की बनी हुई you can see drum जैसी shape है now देखो right hand side पर एक picture बनी हुई है जिसमें एक drum एक cylinder टाइप बना हुआ है और उसके उपर characters लिखे हुए आपके alphabats लिखे हुए now जो इड्रॉम टिंटर है इसका यह drum है इसका surface multiple tracks में divided होता है this is one track this is my second track ऐसे बहुत सारे track बने हुए है और सारे tracks पे आपके पूरा जो character set है जो भी characters आपको use करने है वो इसके उपर बने हुए होते है जैसे इस पूरे drum की एक rotation पूरी होगी एक line पूरी आपके print हो जाएगी ठीक है like picture में देख सकते हो paper बना हुआ है paper के पीछे hammer बना हुआ है now मालो यह आपके जो है tracks बने हुए rotate हो सकते है हो भी आपको print करना है वो set करोगे hammer से strike करोगे और वो आपका print हो जाएगा इसको हम ज्यादा detail में नहीं करेंगे यह सब आपके knowledge के लिए है बस आपको याद रखना है drum जैसे shape है और बहुत सारे आपके character set आपके लिखे हुए है now advantage क्या है इसकी बहुत high speed होती है क्योंकि पूरी की पूरी line को एक साथ कर रहे है print rather than एक करेक्टर को तो speed इसकी जादा होती है disadvantage is कि यह महंगे होते हैं इसे जनरली हम इनको नहीं देखते है अपने day to day life में because these are expensive moreover देखो drum बना हुआ है drum के उपर जो characters लिखे हुए है जो alphabets लिखे हुए है वो आप इतना easily change नहीं कर सकते इसलिए इसमें font जो है वो change नहीं होगा next line printer में हमारा है chain printer line printer में हमें दो करने drum and chain drum हो गया next is chain now left hand side पे you can see यह उसके अंदर के working दिखा रखिया chain जैसी बनी हुई है chain can you see this chain उस chain के ऊपर आपके characters लिखे हुए है बीच में एक ribbon है ribbon के पीछे paper है और paper के पीछे hammer है just pause the video जो आपको diagram बना हुआ है इसमें उसको ध्यान से देखो बहुत सारी चीज़े उसी से clear हो जाएगी right hand side पे line printer का एक example एक photo डाली हुई है कि ऐसा दिखाई देता है line printer chain printer में क्या है chain of character set is used that is why it is called chain printer chain के ऊपर आपके characters लिखे हुए है यह आपको याद रखना है now advantages क्या है इनके fonts हम easily change कर सकते है drum printer में हम fonts नहीं change कर सकते है chain printer में कर सकते हैं और इसमें अलग लग language भी use कर सकते है now disadvantage क्या है इसमें अवाज बहुत होती है तो आपको सिर्फ थोड़ा थोड़ा याद रखना है आप बस diagram को ध्यान से देख लो आपको बहुत सारी चीज़े अपना प्याद हो जाएंगी so this was line printer यह खतम हो गया हमारा impact printer इसमें हमने character printers भी कर लिए line printers भी कर लिए now next is non impact printer non impact printer को भी हम 2 categories में divide कर रहा है one is laser printer another one is ink jet printer so सबसे पहले देखते laser printer नाम से पता चल रहा laser so that means they use laser light dots को produce करने के लिए laser light यूज करते है एड्वांटेजिस क्या बहुत अच्छी speed होती है अच्छी quality होती है good graphics quality और बहुत सारे fonts and character size को support करते है disadvantages क्या है महंगे होते है तेको अगर अच्छी quality मिलेगी तो थोड़ा सा महंगा होती है चीज़े right so बहुत अच्छी quality मिलती है इसलिए यह expensive होते है now इसमें problem क्या होती है laser printer में मालो मेरे पास एक documenter मुझे उसके 20 copies बनानी है तो एक साथ वो 20 copies नहीं बना सकता print नहीं करेगा वो एक time पर एक ही copy बनाएगा पहले एक copy बनाएगा उसके बाद दूसी copy बनाएगा फिर 30 ही बनाएगा so disadvantage क्या है cannot be used to produce multiple copies of a document in a single printing ठीक है so this was laser printer next is ink jet printer यह आपने बहुत जगे सुना भी होगा कि printer में ink खतम हो गई है right सो वो होते हैं हमारे ink jet printer जिसके अंदर हम ink use करते है characters कोई कैसे print करते है by spraying small drops of ink onto paper अब ink use कर रहे हैं तो इसमें color printing भी possible है colored print out भी मिलते हैं आपको right क्योंकि जो हमारे basic color से उनको मिला के हम कोई भी color बना सकते है moreover इसके अंदर noise भी जादा नहीं होती है वास जादा नहीं होती है advantages क्या है high quality printing more reliable moreover आप colored printing भी कर सकते हो आपने आज कोल advertisement भी देखे होगी बहुत साई TV पे colored printing की कि आप कहीं भी बैठके colored printing कर सकते हो right आपने देखा होगा है sir now disadvantages क्या है यह expensive है because per page जो cost बढ़ती है वो ज्यादा बढ़ती है slow as compared to laser printer वैसे तो fast है but अगर हम laser printer के comparison में देखें तो यह slow है okay so these are the disadvantages so यहां पर हमारा printer वाला topic हतम हो गया है सारे हमने इसके types कर लिया है although आपको थोड़ा सा boring लग रहा होगा but यह types करना बहुत जरूरी है printer important topic है next जो हमारी third output device है monitor हो गया है printer हो गया है third is speaker speaker के बहुत मुझे ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं हम सबको पता है speakers क्या होते हैं जिनसे हम music को सुनते है जो sound को increase करने के लिए use होते हैं right now यह बहुत रहके आते हैं आजकल wireless speaker भी आने लग गए है जो आपको right hand side पे photo दिखाई दे रही है वो एक wireless speaker की है bluetooth से connected होते हैं और wired भी आते हैं और generally जो speakers है वो आपको double के pair में मिलते हैं बहुत दो मिलते हैं एक pair में different different color different different shape के आपको यह speakers मिलते हैं इसके बारे में आप अपना बता सकते हैं हम use करते हैं right next is headphones जैसे speakers होते वैसी headphones होते है speakers क्या है बहुत ज्यादा लोगों के लिए कि अगर आपको मालों एक से ज्यादा लोग है वो लोग speaker यूज करते हैं में यूज करना है headphones क्या है single person के लिए जिसने लगा रखा है सिर्फ वही सुन सकता है now headphones with different different color different different size के आते हैं wired भी आते हैं जिसमें wire लगी होते हैं और wireless भी आते हैं तो इसके बारे में भी आपको पता है just one more thing headphones को हम earphones या headset भी बोलते हैं next and last is plotter now plotter कैसा दिखाई देता है यह आपको इस image से clear है now plotter use होते है printing जैसा ही काम करते हैं पर generally यह हम photograph drawing या image को print करने के लिए use करते हैं इसमें आपको बहुत अच्छी quality मिलती है जो बड़े बड़े posters होते हैं जो अच्छी quality के होते हैं वो सब हम plotter के थुरू करते हैं it provides a high quality of printed output जो आपको colored output लेने है उसमें बहुत अच्छी quality मिलती है मिलती है printer जो हमारी colored printer है उससे far far better quality it is generally used by engineers and architects so this was plotter this was our last output device I hope you learned something from this video thank you all for watching this you